नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना हिमांशु ठाकुर और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल UT News Network. दोस्तों, आज हमारे साथ मौजूद हैं उत्तराखंड प्रदेश के शिक्षा स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत जी। अब डॉक्टर धन सिंह रावत जी की मौजूदगी हमारे साथ है। कई अति महत्वपूर्ण सवाल प्रदेश और प्रदेश की राजनीति को लेकर के हमारे मन में है। आइए बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर, मेरा पहला और सबसे महत्वपूर्ण सवाल ये है कि आप आज काशीपुर में खेल से संबंधित एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे हैं। बड़ा ही अच्छा कार्यक्रम रहा, लेकिन एक विडंबना रहती है कि हमारा प्रदेश खेल के मामले में, चाहे वो ओलंपिक का मेडल हो, चाहे वो कोई और मेडल हो, उन मामलों में कहीं ना कहीं पिछड़ा हुआ नजर आता है और लोग कहते भी हैं। इसको लेकर के किस प्रकार की रणनीतियां हैं, कैसे आगे बढ़ा जाएगा?
देखिए, सबसे पहले तो मैं विद्या भारती का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि हर साल की भांति इस वर्ष भी पूरे क्षेत्र का यहाँ पे पैंतीसवां जो है खेलकूद प्रतियोगिता आयोजित की गई है और आपने देखा होगा कि लगभग चार सौ से ज़्यादा छात्र छात्राएं इसमें भाग ले रहे हैं। हम अपने राज्य में जितने भी स्कूल हैं, तेईस हज़ार स्कूलें हमारे राज्य में हैं, तो हमने ये अनिवार्य कर दिया है कि बच्चा एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी में किसी न किसी खेल में ज़रूर भाग लेगा। बच्चा एन एस एस में भी भाग लेगा, एन सी सी में भी भाग लेगा। बच्चा जो है हर सामाजिक गतिविधियों में जो है निश्चित रूप से अनिवार्य रूप से वो भाग लेगा। जहाँ तक ओलंपिक की बात है, जहाँ तक खेलों की बात है, तो आपने देखा होगा कि अब धीरे-धीरे भारत अब कई स्वर्ण पदक लेके भी आ रहा है। उत्तराखंड में भी अब ये सिलसिला जारी हो गया है और हमने तो यहाँ तक कर दिया है कि अगर कोई एशियाड में पदक जीतता है, ओलंपिक में पदक जीतता है, तो ऐसे खिलाड़ियों को दस लाख से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक हमने पारितोषिक के रूप में सरकार की ओर से भी उनको देने का ऐलान किया है।
सर, उत्तराखंड प्रदेश के लिए शुरुआती समय से ही पलायन एक बहुत बड़ी समस्या रही है, ठीक उसी प्रकार सरकारों के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती रही है। लेकिन अब कुछ लोग बुद्धिजीवी वर्ग के जो हैं वो ये मानते हैं कि पलायन का जो सबसे बड़ा कारण है वो बेहतर शिक्षा और बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था का ना होना है। क्या कहेंगे?
देखिए, जहाँ तक पलायन की बात है
जी,
तो ये तो तय है कि पूरे राज्य में हमारे जब से राज्य बना तब से लेकर आज तक लगभग सत्ताईस परसेंट ग्रोथ हुआ है आबादी में इन बीस सालों में, और धीरे-धीरे अब लोग गांव की ओर भी जा रहे हैं। आपने देखा होगा कि अब हमारे जो पिछले साल लगभग 216 स्कूल बंद हुए थे, आज उसमें से 103 स्कूल फिर खुल गए हैं।
जी जी
इसका मतलब यह है कि लोग गांव की तरफ जा रहे हैं।
जा रहे हैं।
आपने देखा होगा कि ये देश का पहला राज्य है जहां की एक करोड़ पच्चीस लाख आबादी पे सात मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं।
जी जी
यहाँ दो दो एम्स हैं, ऋषिकेश एम्स है और अब उधम सिंह नगर एम्स नया बनने जा रहा है। पाँच सौ करोड़ रुपये यहाँ के एम्स के लिए भी हमने दे दिए हैं। पिथौरागढ़ में मेडिकल कॉलेज बनना है, अल्मोड़ा में मेडिकल कॉलेज बन के जो है रन हो गया है वहाँ का। हमारा उधम सिंह नगर में मेडिकल कॉलेज बनना है, हरिद्वार में मेडिकल कॉलेज बनना है। और ये देश का पहला राज्य है जहाँ की आयुष्मान सबके लिए है। और अभी तक हम नौ लाख लोगों का इलाज फ्री करा चुके हैं और दो हज़ार करोड़ रुपए इस पर खर्च कर चुके हैं। हम अपने क्रिटिकल मरीजों को एयर एम्बुलेंस की व्यवस्था भी हमने कर रखी है। तो मैं कह सकता हूँ दो सौ सत्तर जांचें हमारे यहाँ फ्री होती हैं। तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में आबादी के हिसाब से अभी भी भारत सरकार ने हमको दो अवार्ड दिए हैं और अब डॉक्टरों की भी कमी नहीं है।
जी
हमारे राज्य एक ऐसा राज्य है उत्तराखंड जहाँ की एमबीबीएस डॉक्टर अब सरप्लस हो गए हैं। अगले साल से अब हमारे यहाँ डॉक्टरों की जो है अधिकता ज़्यादा होगी, अब हम डॉक्टरों को दूसरे राज्य में भी भेज सकते हैं। तो धीरे धीरे हमारे यहाँ स्वास्थ्य की व्यवस्था भी ठीक हो रही है। जहाँ तक शिक्षा का सवाल है तो ये देश का पहला राज्य है कि जहाँ ड्रॉप आउट बच्चे जीरो है, जीरो।
जीरो है।
आप ये देख लीजिए कि पूरी दुनिया में पाँच करोड़ बच्चे जो है ड्रॉप आउट होते हैं जो कि शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते हैं। हमारे राज्य में एक भी बच्चा ऐसा नहीं है जो कि स्कूल न जाता हो। और देश का पहला राज्य है तमिलनाडु और उत्तराखंड, जहाँ की सैंतालीस परसेंट बच्चे उच्च शिक्षा ग्रहण करते हैं और भारत में जो है तेईस परसेंट बच्चे उच्च शिक्षा ग्रहण करते हैं। तो अगर आप आंकड़े देखेंगे तो नंबर एक से लेकर और तीन तक जो है उत्तराखंड राज्य है।
INDIA गठबंधन नाम और इनका काम सभी ने सुने हैं, लेकिन अब इन्होंने एक ऐसा काम कर दिया है जिसने समूचे देश भर में हाहाकार मचा दी है। देश के तमाम राष्ट्रीय चैनलों के राष्ट्रीय पत्रकारों का खुला बहिष्कार कर दिया इन लोगों ने, जिससे हाहाकार यूं मची है क्योंकि आज तक के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ था। आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, मेरी एक ही प्रतिक्रिया है कि जब आदमी निराश हो जाता है, हताश हो जाता है, कहीं उसको सहारा नहीं मिलता है, तो वो ये सारे काम करता है। तो आप उनसे क्या अपेक्षा करेंगे, ये तो कर सकते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद मंत्री जी। तो साथियों, आपने सुना सूबे के शिक्षा, स्वास्थ्य एवं सहकारिता मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत जी को, जो कि आज काशीपुर पधारे थे कुछ अति महत्वपूर्ण कार्यक्रमों के विषय में। अब इनकी बातों से, इनके कथनों से और इनके वक्तव्यों से आप लोग कितने सहमत हैं, कमेंट में लिखकर बताना मत भूलिएगा। और जो इन्होंने INDIA गठबंधन वालों पर एक वक्तव्य दिया है कि जिनके पास कोई काम नहीं होता वो इसी प्रकार के काम करेंगे। उस पर आप क्या कहेंगे वो भी ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।